हैलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सक्सेस क्लास 22 में। दोस्तों आज हम लोग Non Perfect संख्या का Square root निकालना सीखेंगे, ठीक है। इससे पहले परफेक्ट संख्या का Square root कैसे निकालते हैं उस पर मैंने वीडियो बना दिया है, तो आप लोग उसे जाकर के देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। दोस्तों Non Perfect संख्या से भी कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला है, तो उसे दोस्तों आज सीखने की कोशिश करेंगे। बस दोस्तों आपको इसे निकालने के लिए दो से तीन बातें हैं जो आपको याद रखना होगा, और इस वीडियो में दोस्तों आठ से दस क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, तो वो सारी बातें दोस्तों ऑटोमेटिक आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं वो कौन सी ट्रिक है जिसके जरिए आप Non Perfect संख्या का Square root निकाल सकते हैं, वो भी दोस्तों सबसे कम समय में और आसान तरीके से। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन है रूट फाइव। रूट फाइव का हमें दोस्तों Square root निकालना है। इसके लिए दोस्तों सबसे पहली बात आपको देखना है कि रूट फाइव के निकट कौन सी संख्या परफेक्ट वर्ग है, ठीक है। तो आपको दोस्तों याद होगा रूट फोर क्या है, एक परफेक्ट वर्ग है। रूट फोर कर दीजिए, प्लस करना है इसमें कितना वन, क्योंकि ये कमी है इसमें फाइव में, तो वन करना है। और बट्टा में आपको करना है दोस्तों रूट फोर का क्या होगा वर्गमूल टू होगा, टू को मल्टीप्लाई कर देना है टू से, बस आपका हो गया। बस इतना सी बात याद रखना है। सबसे पहले आपको याद रखना है रूट फाइव के निकट परफेक्ट वर्ग संख्या कौन है, तो रूट फोर है, उसमें दोस्तों प्लस करना है आपको वन, तो रूट फाइव हो जाएगा। रूट फाइव नहीं होगा क्योंकि इसे जोड़ना गलत है, लेकिन दोस्तों ट्रिक्स है तो हमें कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। हमें निकालना है किसी तरह से, तो रूट फोर में कलर रूट फोर में कर देना है प्लस वन, तो रूट फाइव, ठीक है। उसके बाद आपको बटा में कर देना है रूट फोर का वर्गमूल टू होगा और टू को टू से मल्टीप्लाई कर देना है, बस आपका हो गया। बस इसे आगे सोल्व करना है। रूट फोर का क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, प्लस आपका हो जाएगा वन बटा फोर। इसे हल कीजिएगा तो आगे आपका हो जाएगा चार दूना आठ एक नौ बटा चार, ठीक है। अभी अब दोस्तों नाइन को डिवाइड करना है फोर से, तो चार दूना आठ दो मरतबा लगा, उसके बाद वन आएगा, पॉइंट बिठा करके जीरो देंगे, दस हो जाएगा, तो चार दूना आठ फिर आए, उसके बाद दोस्तों आठ में से दस में से आठ जाएगा दो बचेगा, फिर जीरो लगाइए बीस हो जाएगा, तो चार पंचे बीस, तो आपका आंसर निकल कर आया दोस्तों रूट फाइव का जो वर्गमूल होगा वह होगा टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है। रूट फाइव का जो वर्गमूल होगा वह टू पॉइंट टू फाइव होगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं और बेटर तरीके से समझ। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है दोस्तों रूट सेवन, ठीक है। इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको सोचना है रूट सेवन के निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है परफेक्ट वर्ग है। तो रूट सेवन के निकट है दोस्तों रूट नाइन, क्या एक परफेक्ट वर्ग है, उसका वर्गमूल क्या होता है दोस्तों तीन होता है, तो रूट नाइन आपको लिख देना है। उसके बाद आपको इसमें से क्या करना है दो सब्सट्रैक्ट करना है क्योंकि रूट सेवन आ जाएगा। उसके बाद दो के बत्ता में लिखना है आपका टू को मल्टीप्लाई करना है दोस्तों रूट नाइन के वर्गमूल क्या होगा थ्री से, ठीक है। तो आपका दोस्तों यही तीन बातें हैं। सबसे पहले आपको सोचना है रूट सेवन के निकट कौन सी ऐसी संख्या है, मतलब जो भी हमारा क्वेश्चन दिया होगा उसका निकट सोचना है जो कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है परफेक्ट वर्ग है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है रूट सेवन के निकट रूट नाइन क्या है परफेक्ट वर्ग है। उसके बाद रूट नाइन में से रूट टू घटा देंगे तो क्या हो जाएगा रूट सेवन हो जाएगा, और बटा में आपको लिख देना है टू मल्टीप्लाई कर देना है दोस्तों रूट नाइन के वर्गमूल थ्री से, ठीक है। तो अब इसे आगे सॉल्व कीजिए, ये हमारा कट जाएगा टू टू कट जाएगा, रूट नाइन का वर्गमूल होगा थ्री या माइनस वन बटा हो जाएगा थ्री, तो तीन तीन नौ माइनस एक मतलब आठ बटा आपका हो जाएगा थ्री। तो इसे सॉल्व कीजिए तो हो जाएगा दोस्तों तीन तीन दूना छः हुआ बचा आपका दो, दो पॉइंट के बाद जीरो दिए तो आपको हो जाएगा बीस, तो छः के अट्ठारह। उसके बाद दोस्तों बीस में से आपका अठारह आ जाएगा, दो आएगा, फिर दोस्तों छः के अठारह मतलब दोस्तों टू पॉइंट सिक्स सिक्स क्या होगा, रूट सेवन का वर्गमूल होगा। रूट सेवन का वर्गमूल क्या होगा, टू पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। पॉइंट के बाद दोस्तों अगर आपको दो अंक ही निकालना है, अगर एक अंक भी दोस्तों सही सही मिल जाता है इस ट्रिक से तो समझिए यह क्या है, हमारा बन गया, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं तीसरा नंबर सवाल। तीसरा नंबर सवाल आपके सामने है रूट एट, ठीक है। इसे निकालने के लिए दोस्तों यह सोचना है सबसे पहले जो रूट एट के निकट कौन सी संख्या है जो क्या एक परफेक्ट वर्ग है। तो रूट एट के निकट आपके दोस्तों रूट नाइन हो जाएगा, क्या एक परफेक्ट वर्ग है, तो रूट नाइन लिख देना है। उसके बाद दोस्तों इसमें क्या करना है, माइनस वन करना है, तो रूट एट आ जाएगा। बटा में आपको करना है दोस्तों टू से मल्टीप्लाई कर देना है, उसमें क्या इसमें टू से मल्टीप्लाई करना दोस्तों रूट नाइन के वर्गमूल में, तो क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा। तो हम बस हो गया, इसे आगे सोल्व कीजिए तो ये आपका हो जाएगा रूट नाइन का वर्गमूल थ्री या माइनस वन बटा सिक्स, मतलब छतरी के अट्ठारह, अट्ठारह में से एक गया सत्रह, तो सत्रह बटा छः आपका आ गया, ठीक है। इसे डिवाइड कीजिए तो छः दूना बारह, ठीक है, दो मरतबा लगेगा। उसके बाद सत्रह में से बारह जाएगा पाँच आ जाएगा, पॉइंट के बाद जीरो बैठाएंगे तो पचास हो जाएगा, तो छः अट्ठे अड़तालीस मतलब आठ मरतबा लगेगा। उसके बाद आपका आ जाएगा दो, दो बचा, फिर दोस्तों दो पर जीरो दीजिए तो बीस हो जाएगा, और छः का अट्ठारह मतलब point eight three, two point eight three आपका रूट एट का जो वर्गमूल होगा वह क्या होगा टू पॉइंट एट थ्री, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा आपके सामने है रूट उन्नीस। तो सबसे पहले आपको यह सोचना है कि रूट उन्नीस कौन, रूट उन्नीस के निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है पूर्ण वर्ग है। तो रूट उन्नीस के निकट है दोस्तों रूट सोलह, रूट सोलह लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको कर देना है इसमें प्लस थ्री, तो क्या आ जाएगा रूट उन्नीस आ जाएगा, प्लस थ्री करना है और बट्टा में आपको लिख देना है टू से मल्टीप्लाई करना है दोस्तों रूट सोलह के वर्गमूल क्या होगा चार में, ठीक है। तो इसे सोल्व कर दीजिए आप, तो हो जाएगा रूट सोलह का वर्गमूल चार प्लस हो जाएगा थ्री बटा एट। इसे कीजिए आगे तो आठ चौके बत्तीस, तीन पैंतीस बट्टा आठ, ठीक है। इसे कीजिए आठ से भगा दीजिए तो आठ आठ चौके बत्तीस, पैंतीस में से बत्तीस गया थ्री होगा, पॉइंट के बाद जीरो दीजिएगा तो तीस हो जाएगा, तो आठ तिया चौबीस, ठीक है। फिर लगाइए दोस्तों आठ तिया चौबीस मतलब छः बचेगा, तीस में से चौबीस जाएगा छः बचेगा, उसके बाद जीरो बैठाएंगे तो साठ हो जाएगा, और आठ पंच चालीस, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्तर छप्पन, फोर पॉइंट थ्री सेवन। रूट उन्नीस का जो हमारा आंसर आएगा दोस्तों यानी वर्गमूल फोर पॉइंट थ्री सेवन आएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। फाइव नंबर क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है रूट पैंतीस। तो चलिए दोस्तों रूट पैंतीस को हल करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सोचना है रूट पैंतीस के निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है पूर्ण वर्ग संख्या है। तो रूट पैंतीस के निकट आपका दोस्तों रूट छत्तीस हो जाएगा, क्या एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो रूट छत्तीस लिख देना है। उसमें से माइनस करना आपको दोस्तों वन, तो पैंतीस आ जाएगा, और बट्टा में करना दोस्तों टू से मल्टीप्लाई करना है किसमें, रूट छत्तीस के वर्गमूल, तो छः आएगा, ठीक है। तो हो गया आपका, तो छत्तीस का वर्गमूल हो जाएगा छः, माइनस करना है वन, बट्टा आपका होगा छः दूना बारह, इसे अब कीजिए तो बारह पंचे साठ बच्चा के बहत्तर, बहत्तर में से एक गया, इकहत्तर बटा आपका हो जाएगा बारह, ठीक है। इसे बारह से भागा दीजिए तो बारह पंचे साठ, तो इकहत्तर में से आपका साठ गया तो हो जाएगा दोस्तों ग्यारह, ग्यारह नहीं लगेगा तो पॉइंट बिठाएँ एक सौ दस हो जाएगा, फिर बारह से लगाए तो बारह नमा अठहत्तर से एक सौ आठ हो जाएगा, बारह नमा अठहत्तर से एक सौ आठ हो जाएगा और एक सौ दस में से दोस्तों आपका एक सौ आठ गया तो बच गया दो, जीरो बैठाइए तो हो जाएगा बीस, उसे भगा दीजिए बारह से तो बारह कहाँ बारह एक मरतबा लगेगा, तो five point nine one root पैंतीस का जो वर्गमूल होगा वह होगा फाइव पॉइंट नाइन वन, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके सामने है रूट पैंसठ। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको यह सोचना है कि रूट पैंसठ के निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है परफेक्ट वर्ग है, यानी पूर्ण वर्ग संख्या है। तो रूट पैंसठ के निकट आपका दोस्तों हो जाएगा अट्ठी अट्ठी चौंसठ, मतलब रूट चौंसठ। तो रूट चौंसठ लिख देना और प्लस कर देना आपको वन, ठीक है। बटा में आपको कर देना है टू और टू इसमें कर देना आठ से क्या है मल्टीप्लाई, चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है एट होता है। उसके बाद आपको करना है, इसके बाद दोस्तों आप इससे सॉल्व कीजिए आगे, तो चौंसठ का वर्गमूल आठ हो जाएगा, प्लस हो जाएगा वन बटा सोलह, ठीक है। तो तो सोलह आठ है अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस ये हो गया एक सौ उनतीस, तो एक सौ उनतीस बटा सोलह आया, तो सोलह से दोस्तों इसमें डिवाइड कीजिए तो सोलह आठ अट्ठाईस से आ जाएगा, ठीक है। आपका बच जाएगा दोस्तों एक सौ उनतीस में से एक सौ अट्ठाईस गया एक बचा, पॉइंट लगाकर जीरो दीजिए तो दस होगा, फिर एक ठो जीरो बैठाइए तो आपका हो जाएगा एक सौ, तो हो जाएगा एक सौ, तो सोलह पंचासी सोलह छः के छियानवे, मतलब छः मरतबे में क्या होगा छियानवे लगेगा। तो eight point zero six root पैंसठ का जो वर्गमूल होगा वह होगा एट पॉइंट जीरो सिक्स। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन सेवन वन क्वेश्चन आपके सामने है रूट चौरासी, ठीक है। तो रूट चौरासी को दोस्तों सबसे पहले यह सोचिए कि रूट चौरासी के निकट कौन सी ऐसी संख्या जो है क्या है परफेक्ट वर्ग है। तो रूट चौरासी निकट दोस्तों आपका हो जाएगा नौ, क्योंकि नौनमा इक्यासी होता है, तो दस का तो सौ हो जाता है, तो नौ का क्या होगा नौनमा इक्यासी। तो लिख लीजिए रूट इक्यासी या प्लस कर देना है आपको दोस्तों थ्री, तो क्या होगा रूट चौरासी बट्टा में आप कर, कर देना है नौ में मल्टीप्लाई करना है किससे टू से, बस आपका हो गया। इसे आगे सॉल्व कीजिए, रूट इक्यासी का होगा नाइन, इसको काटे तीन तिया नौ, मतलब वन बटा प्लस वन बटा आपका हो जाएगा सिक्स, छः के चौवन एक पचपन बटा छः, ये आपका आ गया पचपन बटा छः। इसे आप डिवाइड कीजिए सिक्स से तो आपका छः के चौवन हो जाएगा, मतलब पचपन में से एक गया, पचपन में से चौवन गया तो आपका बचा एक, पॉइंट के बाद जीरो दीजिए तो हो जाएगा दस, दस में दीजिए छः से तो एक मरतबा लगेगा। उसके बाद दोस्तों आपका हो जाएगा दस में से छः गया चार, जीरो बैठे तो चालीस हो जाएगा, और फिर दोस्तों इसे छः से डिवाइड कीजिए तो छः छः के छत्तीस, तो nine point one six root चौरासी का जो वर्गमूल होगा वह होगा नाइन पॉइंट वन सिक्स। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने यह दोस्तों है एक सौ पच्चीस, ठीक है, तीन डिजिट वाला क्वेश्चन है। तो आपको सबसे पहले यह सोचना है कि रूट 125 के निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है पूर्ण वर्ग है। तो 10 का तो 100 होता है, 11 का 121 होता है, तो हम 11 ही लेंगे तो रूट इक्कीस, रूट एक सौ इक्कीस आ जाएगा। उसके बाद आपको दोस्तों क्या करना है, प्लस इसमें कर देना है चार, तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा और बट्टा में आपको करना है टू से मल्टीप्लाई किसमें, ग्यारह में, ठीक है, हो गया। अब इसे आगे सॉल्व कीजिए तो इक्कीस का एक सौ इक्कीस का वर्गमूल आपको ग्यारह हो जाएगा, प्लस कर दीजिए इसमें चार, अब बट्टा में कर देना आपको, इसे काटिए दोस्तों कट जाएगा तो दो दूना चार मतलब टू बटा ग्यारह आपका हो जाएगा, ठीक है। इसे आगे सॉल्व कीजिए तो अगर अगर इक्कीस से या एक सौ इक्कीस दुई दुई तेईस मतलब एक सौ तेईस बटा आपका हो जाएगा ग्यारह, ठीक है। एक सौ तेईस में दोस्तों ग्यारह से भाग दीजिए तो अगर अगर इक्कीस से एक सौ तेईस में से एक सौ इक्कीस को घटाइए तो टू आएगा, पॉइंट के बाद उस पर जीरो दीजिए तो बीस हो जाएगा और फिर ग्यारह से लगाइए एक मरतबा लगेगा और उसके बाद दोस्तों बीस में से आपका ग्यारह गया तो हो जाएगा नाइन, नाइन पर फिर जीरो बैठाइए तो हो जाएगा आपका दोस्तों नब्बे, फिर ग्यारह से लगे तो ग्यारह आठ है अट्ठासी, तो आपका हो जाएगा ग्यारह पॉइंट वन एट। रूट एक सौ पच्चीस का जो वर्गमूल होगा वह होगा ग्यारह पॉइंट वन एट। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। और नाइन आपके सामने है रूट दो सौ अंठावन, ठीक है, इसका हमें क्या करना, वर्गमूल निकालना है। तो रूट दो सौ छप्पन लाइन से प्लस कर देना है टू, तो छप्पन दो अंठावन हो जाएगा और बट्टा में कर देना है दोस्तों टू से मल्टीप्लाई और ये कर देना है सोलह से मल्टीप्लाई, क्योंकि सोलह सोलह दो से छप्पन होता है, सोलह से मल्टीप्लाई कर देना है। तो अब इसे दोस्तों आगे सॉल्व कर दीजिए। तो संतावन को अगर सोलह से डिवाइड कीजिएगा तो आपको निकल कर आएगा दोस्तों सोलह पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है। दोस्तों बस आपको यही बातें याद रखनी है, जो भी संख्या दिया रहेगा उसका सबसे निकट का संख्या लेना है जो पूर्ण वर्ग संख्या है, उसके बाद उसमें से घटाने का, अगर घटाने के बाद वो संख्या आती है जो हमारा क्वेश्चन है तो घटा देना, अगर जोड़ने के बाद आती है तो उसे जोड़ देना है और बट्टा में आपको दोस्तों कर देना है टू से मल्टीप्लाई जिस संख्या को हम लिए हैं उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर उस छप्पन का वर्गमूल आएगा सोलह, तो सोलह से कर दिए मल्टीप्लाई, तो ये हमारा दोस्तों आंसर आएगा। इसको आगे प्रोसेस करने के बाद सोलह पॉइंट जीरो सिक्स, रूट दो सौ अंठावन का वर्गमूल आएगा सोलह पॉइंट जीरो सिक्स। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा दोस्तों दसवां नंबर क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है रूट तीन सौ तीस। तो सबसे पहले आप सोचिए तीन सौ तीस के निकट ऐसी कौन सी संख्या जो क्या है परफेक्ट वर्ग है, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या है। तीन सौ चौबीस अट्ठारह का क्या है परफेक्ट वर्ग है, तो तीन सौ चौबीस में आपको ऐड कर देना है छः और बट्टा में लिख देना है आपको दोस्तों तीन सौ चौबीस का वर्गमूल हो जाएगा अट्ठारह, बट्टा में कर देना है दो से मल्टीप्लाई, तो अट्ठारह दूना छत्तीस डायरेक्ट लिख दिए, अठारह दूना छत्तीस डायरेक्ट लिख दिए और छः के छत्तीस कर दिए, वन बट्टा सिक्स आ जाएगा ये, तो ये हो जाएगा अट्ठारह प्लस वन बटा सिक्स, ठीक है। ऐसे कीजिएगा तो अठारह छः के अठहत्तर से एक सौ आठ ये हो जाएगा एक, तो एक सौ नौ बटा आपका हो जाएगा एक सौ छः, ठीक है। अब छः से डिवाइड कीजिए तो अठारह छः के अठहत्तर से मतलब अट्ठारह, एक सौ नौ में से एक सौ आठ जाएगा, एक बचेगा, एक पर शून्य बैठाएगा तो दस होगा, दस को फिर कीजिए छः से तो एक मरतबा लगेगा, उसके बाद आपका आ जाएगा दस में से छः जाएगा चार, चार पर जीरो दीजिए चालीस, छः छः के छत्तीस, छः से कीजिएगा तो छः छः के छत्तीस, तो आपका आंसर निकल कर आया अट्ठारह पॉइंट वन सिक्स। दस नंबर क्वेश्चन जो दोस्तों हमारा है तीन सौ तीस, इसका जो वर्गमूल होगा वह होगा अट्ठारह पॉइंट वन सिक्स, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों हमने Non Perfect संख्या को वर्गमूल निकालना सीखा, चाहे एक अंक में हो, दो अंक में हो या तीन अंक में, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों उसे ध्यान में रखिएगा, जो भी हमारा क्वेश्चन दिया रहेगा उसको देखना है और यह सोचना है कि यह जो हमारा क्वेश्चन है यह इसके निकट कौन सी ऐसी संख्या है जो क्या है परफेक्ट वर्ग है, ठीक है, मतलब पूर्ण वर्ग संख्या है। बस उसमें अगर उस क्वेश्चन से कम है तो उसमें क्या करना है, ऐड करना, अगर ज़्यादा है तो घटाना है। तो इसमें क्या था दोस्तों, कम था, तो इसलिए क्या कर दिए सिक्स को ऐड कीजिए, बट्टा में उसको क्या करना है टू से हमेशा मल्टीप्लाई करना है दोस्तों, जो भी परफेक्ट वर्ग संख्या होगी उसमें, ठीक है, टू से हमेशा मल्टीप्लाई करना है, यह बात याद रखिए, टू से हमेशा मल्टीप्लाई करना है जो भी हम परफेक्ट वर्ग संख्या लेते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए, इससे आपको क्या होगा, टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जहाँ भी रहिए खुश रहिए, मस्त रहिए और अपनी तैयारी में लगे रहिए।